हेलो students, class six बच्चों, आज हम आपकी hindi में ग्रामर का एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है कारक। ठीक है? जैसे आप शब्द लिखते हैं, कर्ता, सॉरी, राम ने रावण को मारा। अब ये जो ने शब्द आया है, राम ने, ये ने शब्द जो है बच्चों वो क्या है? आपका कारक है। ठीक है? जैसे लिखा कि राम का विवाह सीता के साथ हुआ, तो राम का विवाह, यानी जो का लिखा है राम का, ये का शब्द जो है वो क्या है? कारक है। ठीक है? तो क्वेश्चन है इसमें, कारक किसे कहते हैं और कितने प्रकार के होते हैं, उदाहरण सहित दीजिए। तो किसी वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम पदों का उस वाक्य की क्रिया से जो संबंध होता है उसे कारक कहते हैं। किसे कहते हैं कारक? किसी वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम पदों का उस वाक्य की क्रिया से जो संबंध होता है। ठीक है, राम संज्ञा हो गया। अब यहाँ पे देखिए, जैसे राम ने रावण को मारा, अब राम जो है वो संज्ञा है और मारना क्या है? क्रिया। तो संज्ञा सर्वनाम पदों का उस वाक्य की क्रिया के साथ जो संबंध, अब क्रिया के साथ है, क्रिया क्या है? मारना है, और राम क्या है? संज्ञा है। ठीक है, तो राम, इसमें क्या संबंध है? राम ने, राम ने रावण को मारा, तो मारने की क्रिया हो रही है। तो यहाँ पे ने और जो को शब्द है बच्चों, वही क्या है आपके कारक हैं। ठीक है, मोहन कमरे में सो रहा है। अब यहाँ पे सोना क्या हो रहा है? क्रिया, और संज्ञा क्या है? मोहन। तो क्रिया इसमें, सॉरी, संज्ञा और सर्वनाम पदों का क्रिया के साथ जो संबंध होता है, तो क्या संबंध है इसमें? सोने का संबंध है, तो किसके साथ है? मैं। तो मैं शब्द जो है वो आपका कारक है। ठीक है, वह कलम से लिख रहा है। तो यहाँ पे बच्चों आपका जो कलम शब्द है, सॉरी से शब्द है, वो क्या है आपका? कारक है। देखो क्या लिखने का काम हो रहा है, क्रिया है लिखना, और वह क्या है? सर्वनाम। ठीक है, तो सर्वनाम और क्रिया में क्या है संबंध? तो किससे हो रहा है संबंध? से से। ठीक है, तो इन वाक्यों में ने, को, मैं, से प्रयुक्त शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम शब्दों का क्रिया के साथ संबंध दिखा रहे हैं। इन्हें परसर्ग, कारक चिन्ह या विभक्ति चिन्ह कहते हैं। इन्हें मतलब कारक को क्या कहते हैं? परसर्ग भी कहते हैं, कारक भी कहते हैं और विभक्ति चिन्ह भी कहते हैं। ठीक है, अब कारक के भेद, कारक के कितने भेद होते हैं बच्चों? छह भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कौन कौन से? कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, सम, सॉरी, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, आपादान, अधिकरण।
और दो होते संबोधन, एक संबोधन और होता है, इसमें नहीं बताया गया आपकी बुक में। तो आपके यहाँ पे छह भेद होते हैं, ये बताए गए हैं। तो छह कौन कौन से हैं? कर्ता, इसका विभक्ति चिन्ह क्या होगा? ने। अगर राम ने रावण को मारा, तब ने जो है वो कर्ता कारक है, यानी कि संज्ञा के साथ है, ठीक है। कर्म, कर्म यानी जो कर्म हुआ उसके साथ आएगा तो को, ठीक है। इसको कैसे याद करते हैं? कर्ता ने कर्म को कर्ण से के द्वारा संप्रदान के लिए आपादान से अधिकरण में पर और संबोधन में होता है हे अरे, ठीक है। तो सबसे पहले कर्ता देखते हैं। संज्ञा या सर्वनाम पद के जिस रूप से क्रिया के करने का बोध होता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे राम ने पत्र लिखा, अब यहाँ लिखने का काम कौन कर रहा है? राम। तो राम क्या है? कर्ता। अगर कर्ता के साथ क्या आएगा? ने। आपको बता दिया कर्ता ने, ठीक है। कृष्ण ने, अब यहाँ पे खाना कौन खा रहा है? कृष्ण खा रहा है, तो कर्ता कौन है? कृष्ण। तो कृष्ण के साथ कौन सा व्यक्ति चिन्ह आया? ने। आया समझ में? नेक्स्ट है आपका कर्म कारक, ठीक है। संज्ञा सर्वनाम पद के जिस रूप से क्रिया के व्यापार का फल पड़ता हो उसे कर्म कारक है। जैसे कृष्ण गांव को जाता है, ठीक है। तो कर्ता ने, अब यहाँ पे आता कृष्ण ने खाना खाया, यह आया था सेंटेंस हमारा पहला। तो यानी कि जो खाना खाने का काम है वो किसने किया? कृष्ण ने, ठीक है। इसलिए क्या आया? ने, यानी कर्ता कारक आया। अब यहाँ कर्म है, जिस तो संज्ञा सर्वनाम पद के जिस रूप से क्रिया के व्यापार का फल कर्ता पर पड़ता हो या कर्ता सॉरी कर्म पर पड़ता हो या कर्म हो आएगा बच्चों बीच में, फल के बाद कर्म आएगा। व्यापार का फल कर्म पर पड़ता हो उसे कर्म कारक है। जैसे कृष्ण गांव को जाता है, तो यहाँ पे जो गांव है वो कर्म है, यानी कि वहां जा रहा है, जाने का काम हो रहा है, काम क्या है? जाना, और कहाँ पे? गांव। तो गांव के साथ जो है वो को आएगा, यानी कि कर्ता ने कर्म को, यानी कर्म कारक है, ठीक है। नेक्स्ट है करण। संज्ञा सर्वनाम पद के जिस रूप से कर्ता के काम करने के साधन का बोध हो, यानी काम जो है वो किससे हुआ है इसका बोध हो। राम ने, तो ने क्या हुआ? कर्ता कारक हो गया। रा, राम ने बाण से, अब बाण जो है बाण से रावण को मारा। अब मारने का काम किसने किया? राम ने। राम क्या हुआ? कर्ता। मारना क्या हुआ आपका? क्रिया, ठीक है। अब ये जो हम उसने काम किया मारने का, वो क्रिया की किससे? बाण से। किससे की? बाण से की थी वो। तो बाण के साथ जो से है वो क्या हुआ? करण हुआ, ठीक है। कि काम के करने के साधन का बोध हो। साधन क्या है? बाण है यहाँ पे, ठीक है। और रावण क्या है?
कर्म है, क्योंकि रावण को मारा है तो रावण के साथ क्या है? कर्म कारक है, ठीक है? फिर नेक्स्ट है आपका संप्रदान। संज्ञा या सर्वनाम पद के जिस रूप के लिए क्रिया की जाए उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे राम मोहन के लिए आम लाया, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम पद के जिस रूप के लिए क्रिया की जाए, किसके लिए? संज्ञा सर्वनाम। तो मोहन क्या है? संज्ञा है। अब राम जो है वो किसके लिए आम लाया था? मोहन के लिए। तो संज्ञा के लिए की जा रही क्रिया, लाने का काम, आम लाने का काम हुआ, और किसके लिए की गई है? संज्ञा के लिए, ठीक है। संज्ञा कौन है? मोहन, ठीक है। तो ये क्या हुआ? संप्रदान कारक। नेक्स्ट है आपका अपादान। संज्ञा या सर्वनाम पद के जिस रूप से पृथकता, आरंभ, भिन्नता आदि का बोध होता हो उसे अपादान कारक कहा जाता है। जैसे वृक्षों से पत्ता गिरता। अपादान का मतलब ही बच्चों होता है अलग होना। एक सीधी सी बात याद रखो कि अपादान का मतलब होता है अलग होना, ठीक है। जैसे कहा पेड़ से पत्ता गिरता है, ठीक है, तो पेड़ से पत्ता जो है वो अलग हो रहा है। पेड़ से पत्ता क्या हो रहा है? अलग हो रहा है, तो वो क्या है? अपादान, ठीक है। अब यहाँ वृक्षों से फल गिरते हैं, अलग होने का जहाँ भाव हो आपको वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि वो कौन सा अपादान कारक है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अधिकरण। संज्ञा या सर्वनाम पद के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे गाय खेत में चल रही है, यानी वो क्रिया जो है वो गाय क्या है? संज्ञा है, और काम क्या हो रहा है? चरने का, लेकिन वो कहाँ पे और उसका आधार क्या है? खेत। तो खेत में जो है वो अधिकरण कारक है, ठीक है। अभी बच्चों यहाँ पे एक नोट और दिया हुआ देखिए, कुछ लोग संबंध और संबोधन को भी कारक मानते हैं, परंतु इनका वाक्य में क्रिया से सीधा संबंध न होने के कारण ये कारक नहीं है। जिसे संबंध कारक कहा जाता है वास्तव में संबंध सूचक विशेषण है। इसी प्रकार संबोधन तो कर्ता का एक ही, कर्ता का ही एक रूप है, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया कि संबंध कारक भी पढ़ते थे पहले, लेकिन अब यहाँ पे उन्होंने छह ही पार्ट बताए, तो आपको छह ही इस तरीके से याद रखने हैं, ठीक है। आया समझ में? आपको क्या करना है, ये आपको अपनी कॉपी में लिखना है और उसके बाद अच्छे से लर्न करना है, ठीक है बच्चों। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप उसके लिए school आ सकते हैं पूछने के लिए, आपकी क्लासेस चालू हैं, ठीक है बच्चों। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। Thank you बच्चों।